उत्तराखंड के हरिद्वार में चला CM धामी का बुलडोजर, रातों रात हटवा दी गई अवैध मस्जिद। हिंदू संगठन के प्रदर्शन के बाद हुई बड़ी कार्रवाई। नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। उत्तराखंड में बड़ी कार्रवाई देखने के लिए अब मिली है, जहां रातों रात एक अवैध मस्जिद को बुलडोजर से हटा दिया गया है और इसके बाद भारी फोर्स की वहां पर तैनाती की गई है। बता दें आपको कि उत्तराखंड के जिला हरिद्वार में जिला प्रशासन ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए एक अवैध रूप से बनी मस्जिद को हटा दिया है। उल्लेखनीय है कि तीर्थ गंगा नगरी हरिद्वार और आसपास बड़े पैमाने पर अवैध रूप से मस्जिद और मदरसे बनाने का षड्यंत्र चल रहा है। मंगलौर उपचुनाव के दौरान ज्वालापुर हरिद्वार में भी एक मस्जिद का निर्माण हो गया और ये मामला अब वक्फ बोर्ड में चल गया, जहां कल इस मामले की सुनवाई की जानी है। लक्सर में ध्वस्त किए गए भवन के बारे में प्रशासनिक अधिकारियों ने बताया कि प्रशासन की टीम ने लक्सर तहसील में एक मस्जिद में किए जा रहे अवैध निर्माण को ध्वस्त कर दिया है। लक्सर के तहसीलदार प्रताप सिंह चौहान ने बताया कि मोहल्ले में बनी मस्जिद में खाली पड़ी सार्वजनिक भूमि पर अवैध निर्माण किया जा रहा था, जिसे अब हटा दिया गया है। जानकारी के मुताबिक मस्जिद में चल रहे निर्माण कार्य को लेकर पिछले दिनों हिंदू जागरण मंच ने विरोध प्रदर्शन किया था। उन्होंने लक्सर के उप जिला मजिस्ट्रेट के पास शिकायत दर्ज कराई थी, जिसके बाद प्रशासनिक जांच में उक्त धार्मिक स्थल को लेकर कार्रवाई जो है देखने के लिए मिली,
देवभूमि पर जो धार्मिक स्थल खड़े करके बहुत सब स्थानों पर सरकारी जमीनों पर अवैध कब्जा है, अतिक्रमण है, हमने उसको हटाने की बात कही। और हम देवभूमि में अतिक्रमण किसी भी कीमत पर जो सरकारी भूमि पर है उसको हमने कहा है कि वो वैध नहीं हो सकता है, ये हमने हटाया है। देवभूमि का मूल स्वरूप बिगड़ने नहीं देंगे, क्योंकि देवभूमि का मूल स्वरूप बिगाड़ने का प्रयास किया गया है, यहाँ की डेमोग्राफी को चेंज करने का प्रयास किया गया है। ये हमने कहा है कि जो ये इस प्रकार का अतिक्रमण है उसको हटाएंगे।
जिसके बाद प्रशासनिक जांच में उक्त धार्मिक स्थल के निर्माण को अवैध पाया गया। तहसीलदार प्रताप सिंह चौहान ने कहा कि प्रशासन ने इंतजामिया कमेटी से जो है मस्जिद में अवैध निर्माण बंद करने को कहा, लेकिन उन्होंने इसे नहीं माना, लेकिन उन्होंने निर्माण जारी रखा, जिसके बाद उन्हें नोटिस तक दिया गया। दस्तावेज उपलब्ध नहीं करवाने पर प्रशासन ने भारी पुलिस बल की मौजूदगी में चल रहे निर्माण कार्य को रोक दिया और भविष्य में किसी भी प्रकार के निर्माण कार्य करने से बाज आने की कड़ी हिदायत भी दी।
बता दें आपको कि हिंदू जागरण मंच की लक्सर इकाई के अध्यक्ष जो सिंह पुदी ने कहा कि कुछ साल पहले मुस्लिम समुदाय के कुछ लोगों ने रेलवे की जमीन पर अवैध निर्माण कर लिया था, जिसे हाई कोर्ट के आदेश पर हटा भी दिया गया था। उन्होंने आरोप लगाया कि वहां से अवैध निर्माण हटने के बाद उन्होंने लक्सर इलाके में अवैध निर्माण शुरू कर दिया, जिसके बाद स्थानीय हिंदुओं ने इस पर ऐतराज उठाया, जिसके बाद प्रशासन हरकत में आया और मौके पर पहुंचकर उक्त निर्माण कार्य रुकवाया, साथ ही बनी हुई इमारत को भी साफ करवा दिया। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से अवैध निर्माण पर जो है बुलडोजर चल रहा है, अवैध निर्माण पर जो है कार्रवाई चल रही है। अवैध निर्माण पर अगर आप देखेंगे तो कार्रवाई हो रही थी और कहीं ना कहीं इस तरीके से ये पहली कार्रवाई नहीं है। इससे पहले भी CM धामी ने अवैध निर्माण को जमींदोज करने के लिए कई कार्रवाई कर चुके हैं। अब ऐसे में आपको बता दें कि इससे पहले भी CM धामी 500 से अधिक अवैध मस्जिद और मजार जो है उससे बुलडोजर से जमींदोज उसे किया जा चुका है। यानी अवैध निर्माण को किसी भी तरीके से जो है अगर आप कहेंगे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अस्थायी निर्माण को हटा दिया गया, भारी पुलिस बल की तैनाती की गई है। लक्सर के लक्सरी में जो है मस्जिद बना हुआ था और इस पे काफी विरोध हुआ। अवैध रूप से बनाई जो गई थी मस्जिद उसे हटा दिया गया। पुलिस की मौजूदगी में कार्रवाई की गई ताकि किसी तरीके से कोई हंगामा ना हो, किसी तरीके से किसी तरीके का अगर आप कहेंगे कि एक कम्युनिटी जो मनमुटाव देखने के लिए मिलता है, वायलेंस देखने के लिए मिलता है, वो ना हो। और कहीं ना कहीं जिस तरीके से कहा गया था कि उत्तराखंड भी उन राज्यों में से एक है जहां पर डेमोग्राफिकल चेंज देखने के लिए मिल रहा है, जहां पर एक आबादी की बढ़ती आबादी जो है वो कहीं ना कहीं एक थ्रेट, एक कंसर्न का इशू बन रही है। और जिस तरीके से हरिद्वार और इस तरीके से पौड़ी और इस तरीके से कई जगह है जहां पर ये कब्जा और ये निर्माण का कार्य लगातार बढ़ रहा है, अब इस पर सरकार पैनी नजर बनाए हुए है। अब इस पर सरकार लगातार अपने हिसाब से कार्रवाई कर रही है और जितने भी अवैध निर्माण है, चाहे वो मस्जिद के हो, चाहे वो आप कह सकते हैं अवैध निर्माण किसी बिल्डिंग का हो या घर हो, उस अवैध निर्माण को चिन्हित किया जा रहा है और इस पर बुलडोजर चलाया जा रहा है। आपको बता दें कि बुलडोजर की कार्रवाई उत्तर प्रदेश में CM yogi आदित्यनाथ करवा रहे थे, इसी वजह से बुलडोजर बाबा के नाम से भी वो फेमस हो गए। और अब बुलडोजर की कार्रवाई जो है वो अन्य राज्यों में भी जो बुलडोजर मॉडल है, जो yogi मॉडल है बुलडोजर का, उसे फॉलो किया जा रहा है। बता दें कि हाल ही फिलहाल में जब बुलडोजर की कार्रवाई को लेकर मामला सुप्रीम कोर्ट में गया था तो सुप्रीम कोर्ट ने भी इस कार्रवाई को करने के लिए कई सारे नियमावली जो है उसे पालन करने की बात कही थी, नियमों को ताक पर रखकर किसी तरह की कार्रवाई ना हो ये बात कही थी और कुछ टर्म्स एंड कंडीशन डाले थे जिसके तहत बुलडोजर की कार्रवाई की जा सकती है। अवैध निर्माण अब जिस तरीके से अगर आप कहेंगे भू माफियाओं पर भी नकल कसने का काम किया जा रहा है, उन लोगों पर भी कार्रवाई हो रही है जो किसी भी जमीन को अपने हिसाब से, अपने फायदे के लिए, अपने मन मुताबिक, अपने लिए जो है इस्तेमाल कर लेते हैं और आम जनता जो है, जो आसपास के लोग हैं, उससे परेशान होते हैं। ताज़ा मामला जैसा कि हमने आपको बताया कि हरिद्वार का है, जहां पर हिंदू संगठन ने इसे लेकर ऐतराज जताया क्योंकि ये अवैध निर्माण था, यहाँ वो निर्माण होना ही नहीं था। लेकिन इसके बावजूद उन्हें नोटिस भी दिया गया, उन्हें कहा भी गया कि इसे निर्माण को रोकिए, लेकिन इसका उन पर कोई असर नहीं पड़ा। जिसके बाद उन्होंने इसे लेकर प्रदर्शन किया और फिर प्रशासन की जो है यहाँ पर आप कह सकते हैं कि कार्रवाई देखने के लिए मिली और प्रशासन ने तुरंत इस मामले को गंभीरता से लिया और इस मामले को गंभीरता से लेते हुए उन्होंने इस कार्रवाई को अंजाम दिया और इसे जमीनोजद कर दिया। जो अवैध निर्माण था, जो अवैध मस्जिद बनाई गई थी, इसे तोड़ने का काम CM धामी द्वारा किया गया है और इस तरीके की कार्रवाई लगातार उत्तराखंड में देखने के लिए मिल रही है, जहां पर अवैध निर्माण को जमीनोजद किया जा रहा है। इस दौरान भारी पुलिस बल की तैनाती की गई थी, भारी पुलिस बल जो है वहां पर मौजूद थे और इसके बाद वहां पर जो है इसे जो है अंजाम दिया गया है ताकि किसी तरीके का कोई वायलेंस ना दिखे, किसी तरीके की कोई हिंसा ना दिखे और इस काम को शांतिपूर्ण तरीके से कराया जा सके। लगातार आपको बता दें कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ये बात कह चुके हैं और कई बार कह चुके हैं कि भूमाफिया पर नकेल कसी जाएगी, अवैध निर्माण बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अगर कागज नहीं है, कागजात नहीं है और उस जमीन पर किसी तरीके की कोई स्ट्रक्चर को तैयार किया गया है या बनाया गया है तो उसे पूरी तरीके से अवैध माना जाएगा और उस पर भी बुलडोजर की कार्रवाई देखने के लिए मिलेगी। और ये कहीं ना कहीं एक बड़ी कार्रवाई है और एक बड़ा मैसेज है कि अवैध निर्माण जो है वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और उत्तराखंड की CM धामी जो है उन्होंने इसे लेकर पहले भी सख्त निर्देश और आदेश दे चुके थे, हाई लेवल मीटिंग हुई थी और इस वक्त भी मीटिंग में उन्होंने ये बातें साफ तौर पर रखी थी कि डेमोग्राफिकल जो बड़ा चेंज हो रहा है इसके न, जो है मद्देनजर जो है चीजों पर ध्यान देने की जरूरत है और किसी भी अवैध निर्माण को और बढ़ने से रोकने के लिए उस पर तुरंत से तुरंत कार्रवाई करने की जरूरत है। और इसी वजह से अब जो है आपको हमने बताया कि उत्तराखंड के है हरिद्वार एरिया में जो है ये कार्रवाई की गई है, जहां पर बुलडोजर का इस्तेमाल करके अवैध मस्जिद के निर्माण को ढहा दिया गया है। रातों रात वहां से अवैध मस्जिद जो है हटा दी गई है। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया कि ये पूरा मामला क्या है। इस मामले पर अब आपकी भी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।